नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, ये वैकेंसी निकली हुई है यूपी पीएससी के अंतर्गत, यानी Uttar Pradesh public service commission के अंदर वैकेंसी है, जिसमें समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी और अन्य पदों पर भर्ती है। इसके लिए क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए, कितने पद हैं और मेल फीमेल और कैटेगरी वाइज कितनी कितनी वैकेंसी हैं, क्या सिलेबस रहेगा, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। दोस्तों, आपसे अनुरोध है वीडियो अंत तक देखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसके अंतर्गत हमारे भूतपूर्व सैनिकों के लिए भी वैकेंसियाँ रिजर्व की गई हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, इस ये notification है जो कि 9 अक्टूबर 2023 को जारी किया गया है। मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूं ताकि आप इसको आराम से पढ़ सकें। इसके अंदर जो पद हैं ये आप देख सकते हो। टोटल जो वैकेंसी हैं वो इस प्रकार से हैं। यूपी सेक्रेटरीट यानी समीक्षा अधिकारी की 322 पद हैं, जो कि काफ़ी अच्छे अधिक हैं। उत्तर प्रदेश सर्विस कमीशन समीक्षा अधिकारी के 9 पद, साथ ही बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यूपी यानी समीक्षा अधिकारी जो कि किसके अंदर, रेवेन्यू विभाग के अंतर्गत 3 पद हैं। यूपी सेक्रेटरीट सहायक समीक्षा अधिकारी के 40 पद हैं। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यूपी में 23 पद हैं। समीक्ष सहायक समीक्षा अधिकारी के 13 पद हैं और सहायक अकाउंटेंट के 1 पद हैं। दोस्तों, ये जो वैकेंसी है इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन करना होगा। इसमें क्लियर दिया गया, it is mandatory to candidate to make one time registration यानी O T R and obtain O T R number before applying online. उसके बाद होगा विदाउट ओ टी आर के आपका जो है एप्लीकेशन सबमिट नहीं होगा। ओ टी आर का मतलब होता है कि वन टाइम आपको डेटा अपना फीड करना है, उसी के आधार पर अप्लाई कर पाते हैं। दोस्तों, और वो बनाने के बाद आप बहत्तर घंटे के अंदर इसको आराम से अप्लाई कर पाएंगे। ओनली आफ्टर ऑब्टेन ओ टी आर के बाद जो भी कैंडिडेट हैं आपको अपना कैंडिडेट जो नंबर मिलेगा आपको वो डाल के इससे हम जो है लॉगिन कर सकते हैं और लॉगिन करने के बाद अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। आपको अपना फॉर्म कंप्लीट करना है, इनकम्प्लीट फॉर्म नहीं छोड़ना है। जो भी डिटेल है आपको सही सही भरनी है। कहीं पे भी अगर आपको डाउट आता है तो वहाँ पर आप वीडियो देख सकते हैं। आपको मैं, आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं किस तरह फॉर्म भरना है उसका वीडियो भी जारी कर दूंगा। दोस्तों, इसके अंतर्गत आपकी सॉफ्ट कॉपी भी अपलोड होती है जो कि ओ टी आर के टाइम पर होती है और फीस भी जमा करनी है।
अब बात करते हैं इसके अंतर्गत स्टेज क्या क्या है, फर्स्ट स्टेज में क्या होगा। दोस्तों, इसके अंतर्गत जो एडवर्टाइजमेंट दे रखा है, ये एडवर्टाइजमेंट आपने ऑनलाइन देखा और इसके अंदर आपको जो इंस्ट्रक्शन है वो पढ़ने हैं। उसके बाद फर्स्ट स्टेज में आपने ओ टी आर कंप्लीट किया। ओ टी आर कंप्लीट करने के बाद जो उसमें क्वेश्चन दिए हैं यस नो वो सब भरने के बाद आपको जाना है सेकंड स्टेज। सेकंड स्टेज के अंतर्गत जो आपको होने वाला है उसके अंतर्गत फर्स्ट स्टेज के बाद सेकंड स्टेज कंप्लीट होगा और इसके अंतर्गत आपने अपनी क्वालिफिकेशन और जो डिटेल्स है, किस पोस्ट के अप्लाई कर रहे हैं, वो सारी डिटेल इस फॉर्म के अंदर, इस ऑनलाइन फॉर्म के अंदर सबमिट करनी होगी। और थर्ड स्टेज के अंदर आपको फीस पेमेंट करनी है। केवल फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टेज में आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। फर्स्ट स्टेज में ओ टी आर होगा, सेकंड के अंदर आपकी क्वालिफिकेशन और जो एजुकेशन है और किस पोस्ट के अप्लाई कर रहे हैं वो भरना है और थर्ड में पेमेंट कर देनी है, आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। पेमेंट आप किसी भी मोड से कर सकते हैं। दोस्तों, अप्लाई करने के बाद कोई अगर कोई एरर आता है तो आप अपनी एप्लीकेशन को मॉडिफाई कर सकते हैं और मॉडिफाई करके उसमें होम पेज आकर के अपना क्लियर कर सकते हैं। बात करते हैं फ़ीस की, तो फीस इसमें कोई ज़्यादा नहीं है। देखा जाए तो इस पोस्ट के लिए काफ़ी कम फीस है, जो कि अनरिजर्व एग्जाम के लिए केवल सौ रुपये हैं जो ऑनलाइन पे करना है, और प्रोसेस फीस आपकी अगर इकोनॉमिकल वीकर है तो पच्चीस रुपये है और ओबीसी के लिए एक सौ पच्चीस रुपये है, शेड्यूल कास्ट के लिए चालीस रुपये है, प्लस ऑनलाइन फ़ीस पच्चीस रुपये। साथ ही पर्सन जो डिसेबल्ड हैं उनके लिए कोई फीस नहीं है, नील है, सिर्फ पच्चीस रुपये देने हैं आपको। और जो हमारे भूतपूर्व सैनिक हैं उन्हें केवल चालीस रुपये प्लस पच्चीस रुपये, टोटल सिक्सटी फाइव रुपये करने हैं। और उनके डिपेंडेंट हैं, फ्रीडम फाइटर हैं, कैटेगरी हैं, तो उनको कोई फीस जो उनके ओरिजिनल कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग देनी है। दोस्तों, फीस आपकी रिफंड नहीं होगी। It is very important for make payment online application process the candidate till last date. Last date से पहले पहले आपको पेमेंट कर देनी है, तभी आपका फॉर्म एक्सेप्ट किया जाएगा। टोटल वैकेंसी की बात करते हैं तो टोटल वैकेंसी 411 है। 411 वैकेंसी देखा जाए तो काफ़ी कम है, लेकिन फिर भी अच्छा पोस्ट है, तो यहाँ पर अच्छे पोस्ट के लिए वैकेंसी काफ़ी कम ही आती है। दोस्तों, वैकेंसी के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। पे स्केल की बात करते हैं तो यहाँ पर चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक रहेगा। पे लेवल सेवन्थ के अकॉर्डिंग सैलरी आती है इसमें, और पे लेवल सेवन्थ और एट की इसमें सैलरी आती है। अब इसमें रिजर्वेशन दिया गया है वो इस प्रकार से है। रिजर्वेशन है जो एससी के लिए, एसटी के लिए, ओबीसी सबके लिए अलग अलग रिजर्वेशन दिए गए हैं। फीमेल कैंडिडेट के लिए और हमारे भूतपूर्व सैनिकों के लिए सबके लिए अलग से रिजर्वेशन है। जो शासन का जो गवर्नमेंट रूल है उसके अनुसार से आपको रिजर्वेशन दिया जाएगा।
दोस्तों, ये जो notification जारी किया गया है अभी लेटेस्ट में ही जारी किया गया है, दो ही दिन हुए हैं, तो आप इसका लाभ उठाओ और अपना फॉर्म तुरंत भरें। इसके लिए अब बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए दिया गया सहायक शिक्षा अधिकारी के लिए केवल आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी स्ट्रीम से, साथ ही ओ लेवल सर्टिफिकेट होना चाहिए डेओक से। Must process a minimum speed 25 word per minute होनी चाहिए। यह है सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए। दोस्तों, इसके बाद सहायक समीक्षा अधिकारी अकाउंटेंट के लिए भी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की गई है। इसके लिए service must to bachelor degree in commerce के साथ होनी चाहिए। प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, इनके लिए सभी के लिए जो क्वालिफिकेशन है वो कम से कम ग्रेजुएट होनी चाहिए। और साथ ही serve in territorial army for minimum period two year. समीक्षा अधिकारी और इनके लिए वहाँ पर जॉब कर रखी है आपने तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और आपके पास में या फिर बी सर्टिफिकेट होना चाहिए नेशनल कैडेट कॉर्प्स का, यानी एनसीसी का। Shall be other thing being equal direct recruitment. दोस्तों, इसके अलावा इसमें जो दे रखा है वो इस प्रकार से है। आपने कहीं से भी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है, जो कि मैं इसको जूम करता हूं ताकि आप भी अच्छी तरह से देख सकें। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे इसमें क्लियर दिया गया है, ऐसे प्रकरणों में जहां कहीं तकनीकी प्रकृति के पद पर किसी विभाग की सेवा में विद्यमान है तो उनके लिए सामान्य स्नातक की अर्हता के स्थान पर कोई विशिष्ट अर्हता या उसे समकक्ष है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। केंद्र अथवा किसी राज्य सरकार द्वारा किसी भी स्थापित किसी भी विश्वविद्यालय से आपने कोई भी डिग्री कर रखी है जो कि स्नातक के समान है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये क्लियर इसमें दिया गया है। दोस्तों, और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ इस प्रकार से हैं, ये आप देख सकते हो। इसके अंतर्गत रिलेवेंट जो जो सर्विस है, जो इस ये जॉब है, इसके अंतर्गत जो डिटेल दी गई है वो इस प्रकार से है। ये जो वैकेंसी है इनके लिए जो एज लिमिट है वो रखी गई है 21 साल से 40 साल, लेकिन must not have cross the age of twenty forty years एक जुलाई दो हज़ार तेईस तक। साथ ही इसमें कुछ छूट भी दी जाती है इस प्रकार से है, जैसे कि Upper age limit shall be greater than five year for candidate belonging to schedule caste के लिए पाँच साल की छूट है। साथ ही यूपी जो एसटी हैं और बैकवर्ड क्लास हैं उनके लिए भी छूट दी जाती है। गेम वाले हैं उनके लिए एम्प्लॉय, टीचर्स, स्टाफ, बेसिक शिक्षा परिषद, उन सब के लिए भी इसमें छूट दी जाती है। दोस्तों इसके अलावा क्लियर यहाँ पर दिया गया है upper age limit shall be greater than fifteen year of person with disability हैं तो पंद्रह साल की छूट है। Upper age limit also greater than three years period service returned army of for emergency commission officer of short service commission या ex army personnel of UP. Clear इसमें दिया गया है कि जितने भी यूपी के भूतपूर्व सैनिक हैं उन्होंने जितनी सर्विस की है वो बढ़ाने के बाद इसमें दिया है upper age limit of greater than fifty. यहाँ पर जो दे रखा है जो जितनी उन्होंने सर्विस की है, ये, ये देखिए इस लाइन को मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ। Upper age limit shall be also to be greater than three years period of the service, जितनी उन्होंने जॉब की है वो घटाने के बाद तीन साल की और छूट दी जाती है। तो आपके पास काफ़ी अच्छा समय है इस जॉब को पाने का। दोस्तों इस, इसके लिए पहले रिटन एग्जाम होगा, आपको एडमिट कार्ड दिए जाएँगे। एडमिट कार्ड जो मिलेंगे वो केवल जो प्री एग्जाम को क्लियर करेंगे उनको ही, only such candidate will be admit to mains written exam who are declared successful preliminary preliminary examination, यानी आपने पहले जो प्री एग्जाम होगा वो पास करना होगा, उसके बाद ही आपको इसमें बुलाया जाएगा। दोस्तों इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। यूपी एग्जाम फीस जो अस्सी रुपये ऑनलाइन जो आप पे करेंगे करेंगे, जो कि स्टार्टिंग में ही मांग ली जाएगी। और कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, if any change to be made into the personal detail maintain in O T R it will be mandatory to, आप इसके अंदर जो डैशबोर्ड है उसमें जाके चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज अगर चेंज नहीं करेंगे, चेंज अलाउड नहीं होगा। Not responsible to accept error, अगर फॉर्म का भरोगे उसमें गलती होगी तो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो इसलिए आप जो भी चेंज करना है आप पहले कर लें। तो दोस्तों पद काफ़ी अच्छे हैं, आप इसका लाभ उठा सकते हैं। अभी देखिए यहाँ पर भी क्लियर दिया गया है the benefit of reservation category जो उनका रहेगा वो आपको दिया जाएगा। दो ex army person must be discharge from army up to last date of, यानी जो हमारे आर्मी पर्सन है उनको जिस दिन आप फॉर्म भर रहे हैं उस दिन आपको आर्मी से डिस्चार्ज होना ज़रूरी है। तो ये चीज़ आप देख लें।
तो दोस्तों, ये जो वैकेंसी है काफ़ी अच्छे पद हैं और काफ़ी सीनियर इसमें अधिकारी बनते हैं और सिविल जॉब है, तो आप इसका लाभ अच्छी तरह उठाएं। ये notification मैं आपको एक बार इसमें बाकी सब हो चुका है। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन जो हमेशा होते हैं कि क्रिमिनल, इसमें कोई क्रिमिनल केस नहीं होना चाहिए, वो सारी चीज़ आपको पता ही है जो हर चीज़ में बताई जाती हैं। जो इम्पोर्टेंट बातें थी वो सारी बातें मैंने इसमें ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब इसके बाद तो आपको जो ये दिया गया है किस तरह से आपको अपना ई डब्ल्यू एस का फॉर्म भरना है या क्या करना है, वो डिटेल्स में दी गई है। तो दोस्तों, अब इसमें एग्जाम सेंटर रहेंगे वो आप अपने इच्छा के अनुसार भर सकते हैं, जहां एग्जाम चाहते हैं। उनका डिटेल वो गवर्नमेंट खुद डिसाइड करेगी कि आपको एग्जाम कहाँ पर दिलाना है। लेकिन exam pattern जो है वो इस प्रकार से होगा, जो प्री का एग्जाम होगा मैं आपको ये दिखा देता हूँ जूम करके, जिसमें ये आप देख सकते हो, ये एग्जाम जो प्री एग्जाम होने वाला जनरल स्टडी का होगा, दो घंटे का टाइम होगा, एक सौ बीस मिनट होंगे। इसके अंतर्गत ये एग्जाम इसमें इक्कीस मार्क का होगा, हेडिंग ऑफ गिवन पैसेज दिया जाएगा, कॉरेस्पॉन्डेंस, डेफिनेशन वोकैबुलरी, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आनी है। उसके बाद हिंदी ऐसे होगा, ये जो है मेन एग्जाम होगा। और प्री एग्जाम जो होता है उसका सिलेब वो एग्जाम आपका मल्टीपल चॉइस चॉइस टाइप का होगा। तो दोस्तों, आप अपने हिसाब से क्लास अटेंड करके अप्लाई कर सकते हैं और एग्जाम दे सकते हैं। फिर भी कोई अगर आपको रिक्वायरमेंट है, कुछ हेल्प की रिक्वायरमेंट है, किस तरह फॉर्म अप्लाई करना है, कितने और क्या सर्टिफिकेट चाहिए, जो भी जानकारी चाहिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी मदद करूंगा। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।